Good morning students. So today we will do worksheet 2 of unit 9. So what is worksheet 2? Round of the following numbers to the nearest hundred. ठीके बेरी बिटा, जासे हमने इससे पहले किया था, ये nearest ones, sorry nearest tens, वैसे हम करेंगे nearest hundred. मतलब hundred को highlight कर लिजी कि हमने nearest hundred करना है, correct? रूल कहा है, रूल सेम वहिए, 0 to 4 प्रिवेस नंबर and 5 to 9 next number, clear? अब मेरे बिटा ध्यान से देखिए, इन्होंने बोला nearest hundred, अब मुझे बताएं hundred में कितनी zero होती है, आप साइड में लिख भी लीजिए, hundred. How many zero? Two zero. तो मैंने यहां से two digit को box में डालाना है, one, two. तो मैंने two digit को box में डाल दिया, correct? वैसे 267, two digit को मैंने box में डाल दिया, और साथ में इसमें कितनी legs लगा दी? Two. What is left outside? Two. और two के बाद क्या आता है? Three. अब box में कितने digit हैं? Two हैं, तो two zero इसके साथ लगा दीचिए, two ही zero इसके साथ लगा दीचिए, clear? अब मेरा बीटा, box में सबसे आगे कौन है? Six. अब आपने just six को चेक करना है, और कुछ नहीं. Six हैं, अब बताएए, zero to four, previous number, and five to nine, next number. तो zero to four के आया? इसमें तो आया है नहीं, but five to nine, five to nine means five, six, seven, eight, nine, तो यानिकी next number. तो मेरा answer क्या है या? Next number. तो round off करके कितना आगा मेरा बच्चे? Three hundred, clear? Next question है, seven hundred seventeen. Again हमने क्या करना है इसमें? इसको round off करना है. तो सबसे पहले किलेंगे seven hundred seventeen. Question में बोला है, nearest hundred. Hundred में कितने zero होती है? Two, तो two digit को box में डाल दीजिए. One, two, last thing. What is left outside? Seven. लगा दीजे two legs, seven, और seven के बाद क्या आता है? Eight, seven के एकदम बाद eight आता है. Box में कितने digit है? Two, तो two zeros के साथ, two zeros के साथ है. Clear? अब हमें two numbers मिल गे हैं. हमने correct answer चूज करना है कि कौन सा आएगा. Right? अब box में आपको बहुत सारे digit नजर आएगे. बर जो सबसे पहला digit होगा, आपने सिर्फ उसी को follow करना है. सबसे आगे कौन है? One. अब बताएए, ये पहले ही तो ये previous number है, और ये आगे है तो next number है. One है. तो rule भी ताया था मैंने बैटा. 0 to 4, previous number and 5 to 9, next number. अब one किस के बीच में आता है? 0 to 4 के बीच में. 0, 1, 2, 3, 4. तो previous number. तो previous number कौन है? ये पहले है, तो ये previous number है. तो answer आगे है 700. तो answer कितना आगे है मेरे बच्चे? 700. Correct? अब next sum है हमारे पास 650. 650, 650 निकालना है हमने. अगें डाइडाउन, 650 as it is. 650, अगें 2 legs, 1, 2. 100 में कितने डिजिट होतना है? 2, 2, 0 ती है. जितने 0 उतना है, डिजिट लाज से बॉक्स टाल जी. 1, 2, what is left? 6, यहां से मिल गया? 7, अब मेरे बीचे 2 डिजिट बॉक्स में है, तो 2, 0 इसके साथ लगा दीजिए, 2, 0 इसके साथ लगा लीजिए. करेक्ट, लीजिए, अंसर मेरा रेडी है. अब मैंने चूज करना है कि कौन सा करेक्ट है. बॉक्स में सबसे आगे कौन है? बॉक्स में सबसे आगे डिजिट है, 5. तो रूल क्या है? 529, नेक्स नमबर. तो कौन सा नमबर? ये नेक्स नमबर है. तो अंसर आगया, 700. करेक्ट, वन मोर. 1651, लगा दीजिए, 2 लेक्स. करेक्ट, 100. कोश्चन में लिखा है, nearest 100. 100 में, 100 में कितने 0 हती है? 2, तो 2 डिजिट को बॉक्स में डाल दीजिए, 1, 2. करेक्ट, बॉक्स में कितने डिजिट है? 2, तो 2 जिरो के साथ, 2 जिरो के साथ. ओके? अब ये तो प्रिपेर है. अब मैंने करेक्ट अंसर चूज करना है. 600 होगा, या 1700 होगा. बॉक्स में, बहुत सारे डिजिट मिलेंगे. बस आपने सबसे आगे वाला चूज करना है. आगे कौन है? 5. तो रूल क्या था? 0 to 4 previous, 5 to 9 next. तो 5 to 9, 5 to 9 next. तो ये आए हमारे पास next number. तो अंसर आगया, 17, 100. ओके? नो next sum. अब इस सम्में, again 2 legs लगा दी मैंने. 100 में कितने 0 होती है? 2. तो लाज से 2 डिजिट को बॉक्स में डाल दिया. What is left? 10. यहां से 10 आगया. 10 के बाद क्या आता है? 11. How many digits is in the box? 2. तो 2 zeros के साथ लगा दीजिए. 2 zeros के साथ लगा दीजिए. Clear? Prepare? अब अंसर चूज करना है correct. बॉक्स में सबसे आगे कौन है? 3. तो रूल क्या है? 0 to 4. Previous. तो 0 to 4 के बीच में 3 आता है. तो previous number यह पहले है. तो इसको previous number रूपते हैं. तो अंसर आगे 1000. तो इसका round of क्या हुआ? 1000. Next है. Again two legs लगाई है. 100 में कितने digit होता है? 100 में कितने 0 होती है? 2. तो two digit को box में लाओ दे. What is left? 46 यहाँ से 47. Box में कितने digit है? 2. तो two zeros के साथ. Two zeros के साथ. जितने digit box में होतनी zero. अब box में सबसे आगे कौन है? 7. तो रूल क्या था? 0 to 4. Previous number. And 5 to 9. Next number. और 5 to 9 के बीच में 7 आता है. तो next number कौन सा है? यह है next number. 47. 100. तो यह इसका क्या हुआ? Round. Next. 9991. Again. 100 में कितने zero हती है? 2. तो last two digit box में डाल दे. What is left? 9. 9 के बाद क्या था है? 10. Box में कितने digit है? 2. तो two zeros के साथ. Two zeros के साथ. Correct. अब चूज़ करना है correct answer कौन सा है? तो correct answer box में सबसे आगे कौन है? 9. तो 5 to 9. Next number. तो next number आएगा. Correct. तो answer आगे मेरे पास 1,000. Clear? Next हमें हमारे पास H part. H part है हमारे पास पिटा? 1,250. Again वही problem. हमने क्या करना है? 1,250. Two legs इसकी लगा दीजिए. Correct. 100 में कितने digits होता है? 100 में कितनी 0 होती है? जितनी 0 होंगी उतने digit box में डाले. 2,0 होती है? तो 2 digit box में डाले. 1,2. डाल दिया box में. तो हमारे पास क्या आगया? 12. 12 के बाद क्या आता है? 13. How many digits in the box? 2. तो 2,0 के साथ. 2,0 के साथ. अब correct answer चूज करना है. दोनों में सबसे आगे कोई है? 5. तो 5 means 5 to 9. Next number. यह है हमारे पास next number. और correct answer is 13. 100. Clear? Now, अब मेरे पास next question है मेरे बेटा. Round of the following numbers to the nearest thousand. अब nearest thousand में राउंड ओफ करना है. Rule है 0,1,2,3,4. Previous number 5,6,7,8,9. Next number. वह है है 0 to 4. Previous number 5 to 9. Next number. अब हमारे पास first question है. 3,849. अगे इन वैसे लिग दीजे 3,849. अब यहां देखें nearest thousand. तो यहां लिग दीजे thousand. Thousand में कितनी zero होती है? 3. Correct. तो लाज से 3-digit box में डाल दीजे. 1, 2, 3. What is left? 3 के बाद क्या आता है? 4. Box में कितने number है? 3. जितने box में number होंगे उतनी zero लगाते नहीं है. दोनों के साथ 3-3. अब prepare, अब चूज करना है कौन सा correct है? अब digit में, इन box में सबसे आगे कौन सा digit है? 8. तो 0 to 8. 8 है next number. यह previous number है, यह next number. पांसरा है, next number. 4,000. Correct? Next number. 8,103. Again, 2 legs लगा दीजिए. 1,000. Nearest 1,000 बोला है. तो 1,000 में कितने zero होती है? 3. 1, 2, 3. तो 3-digit box में डाल दीए. What is left? 8. 8. 8 के बाद क्या आता है? 9. 3-digit box में, तो 3-0 लगा दो. Same, इसके साथ भी 3 लगानी. 2 नुक्साथ एक बाद. अब, box में सबसे आगे कौन है? 1. 0 to 4, previous number. तो यह पहले आता है, यह previous number. तो अंसर आगया, 8,000. Next. Again, 1,111. 2 legs लगा दीजिए. 1,000 बोला है, nearest 1,000. 1,000 में कितने zero होती है? 3. 1, 2, 3. तो 3 डिजिट को box में डाओ. What is left? 1. यहां से 1 के बाद क्या आता है? 2. 1 के एकदम बाद 2 आता है. हमें counting पता है. 3 डिजिट box में हैं, तो 3, 0. इसके साथ भी 3, 0. अब, prepare हो गया. अब, box में सबसे आगे कौन है? 1. जो सबसे आगे डिजिट होगा, उसके according follow करना है. 0 to 4, previous number. तो यह number आजएगा. तो अंसर आया? 1,000. Clear? Next sum. Again, nearest 1,000 करना है. 1, 0, 9, 4. Box में, thousand में कितनी 0 होती है? 3. जितनी 0, उतने digit box में. 1, 2, 3. Last say. Two legs लगा दी. What is left? 1. 1 के बाद क्या आता है? 2. Box में 3 digit है, तो 3, 0 इसके साथ. और 3, 0 इसके साथ. अब, box में सबसे आगे कौन है? 0. तो देखे, 0 to 4, previous number. तो यह number आए. तो इसके according यह round off हो गया. 1,000. तो इसका round off क्या हुआ? 1,000. Next. 32,000, 493. 1000 में कितनी 0 होती है? 3. तो 3 digit box में डाल दो. 1, 2, 3. What is left? 32. 32 के बाद क्या आता है? 33. Box में 3 digit है? 3 zeros के साथ. 3 zeros के साथ. अब box में सबसे आगे कौन है? 4. तो 0 to 4, previous number. यह दो को 4 आया है. तो previous number. तो यह है previous number. यह पहले है. तो previous number. 32,000. Answer correct. Next. अब वही बात. कितनी 0 होती है? 47,000. सारी. 1000 में कितनी 0 होती है? 3. तो 3 digit box में. 1, 2, 3. What is left? 47. और 47 के बाद क्या आता है? 48. अब box में कितनी 0 होती है? 3. तो 3, 0 इसके साथ. 3, 0 इसके साथ. अब box में सबसे आगे कौन है? 6. डूंडो 6 कहाँ है? 5, 6, 7, 8. यह 6. तो next number. Next number कौन सा है? 48,000. तो answer आगे 48,000. Clear? Now next sum we have. अब next sum में में रपर्स. 2 legs लगा दी. nearest 1000 को ला है? 1000 में कितने 0 होती है? 3. तो 3 इसके साथ लगाई है? 1, 2, 3. What is left? 9. 9 के बाद क्या आता है? 10. Box में कितने digit है? 3. तो 3, 0. इसके साथ लगाई है? 3, 0. इसके साथ लगाई है. Correct. अब अंसर चूज करना है कौन सा correct है? Box में सब से आगे 9 है. तो 5 to 9. तो 9 कहाँ आया? यह आया. तो next number. तो next number कौन सा है? 10,000. तो इसका round of what? 10,000. Next. 49,708. Box में कितने digit है? 1,000 में कितनी 0 होती है? 3. 1, 2, 3. तो 3 इसके साथ लगाई है? 3, 0 हिसके साथ. Correct? अब box में सब से आगे कौन है? 7. 0, sorry. 0 to 4, previous. And 5 to 9, next. तो next number कौन सा है? 50,000. कौन सा आगे? 50,000. तो इस तरह से मेरा बेटा हमने इसको round of किया है. और next worksheet से भी यही method से होंगे. ओके? बाबाई. टेक केर.